प्रेश्ट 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 प् आत्मी अस्वहिम सेवत बंधू, उपसित नागरिक सज्जन एवं माता बजी मैं अपने बात को प्रारंबगुरू उसके पहले एक सौंशो धन दे देता हूं ताकि गलग फ़हमीन नहों परीचे में यह बताया गया कि डॉक्तर साफ की उंगली पकड़ कर मैं संग में आया, ऐसा नहीं है उनके जाने के दस साल बाद मेरा जन्न हुआ है, मैंनों उनको देखा भी नहीं परंदू संग में हम जाते हैं किसी ने किसी उंगली पकड़ कर किसी ना किसी की और अपने जीवन में एक व्रत का निर्वाहत करते हैं और व्रतस्था होने के कारण ऐसारवत जिन्दगी में जिनोंने निभाया समय समय पर उनका स्मरण करना ये अमारी लिए स्वावित बात आज अपना ये कारिक्रम हो रहा है देशगोरों, नेताजी, सुभाषचद्र, स्फाफश यतिवका। तो ये हम कोलकाता में पहली बार नहीं कर रहे हैं प्रति वर्षा खरते हैं चोटा कारिकर में या बाड़ा कारिकर करते हैं बाहर समाज को बुला कर करते हैं प्रतिवर्शान करते हैं इसके पहले बिए ऐसे कारिक्रम में शाम बाज़ार में हुआ था वहां उपस्तित रहा हूं एक बार स्रीचर दक्षनासाम में हुआ था वहां भी उपस्तित रहा हूं तो हम पहले से करते चले आ रहे हैं और करते रहेंगे आज संगल बड़ा संगडल बंडी आया है प्रसित हो गया इसलिए लोगों को अभी पता चलता है कि हम यह कर रहे हैं परंतु यह हमारा सभाव है और यह हमारा सब का सभाव होना चाहिए आज हमारे देश का जीवन हमारा उनको खुर्तद्यता पूर्वक स्मरण करना, हमको अपने जीवन को शुद्ध मानवता पूर्ण जीवन बनाना है, तो ऐसा शुद्ध मानवता पूर्ण जीवन जिनों ने जिया, उनका स्मरण करना, और हम सबको मिलकर अपने देश को दुनिया में एक स्थान दिलाना है तो ऐसा स्थान दिलाने के लिए जिनों ने अपने जीवन का सबर पढ़ किया उनका स्मरण करना देशगोरों नेता जी के स्मरण में तीनों का स्मरण एक ही विक्ति के स्मरण में हो जाता है उनका जीवन ऐसा था बच्पन में ही परिवार के समस्कार उनकी अपनी अंगभूद गुनवक्ता जो थी और उनको जो शिच्छक मिले थे उनके चलते समाज के जोती सम्वेदना और स्वाग के अभिमान के समस्कार उनको मिले और उसी का उत्तम विकाश करते हुए उन्होंने अपने देश के लिए अपना सर्वस्ता समर्पण किया हनुष्य के पास जो कुछ कीम्की होता है बहुत लोगों के पास होता है बुड़वर्ता होती है अग्रेजी में कहते हैं वो होता है परंतु केवल होने से नाम नहीं होता है उसका उपयोग कौन क्या करता है निता जी ने अपने स्वार्था का रंचमात्रवी विचार पूरे जीवन भर किया ने इतने पड़े लिखे थे बहुत कमा सकते थे परंतु देश के स्वार्था के लिए अक्षर शाह अपना जीवन उन्हों ये वनवास में ही बुझार वनवास जैसे कटों में ही बुझार कितने बार जेल में गया देश से बाहर जाना पड़ा सेना बना कर लड़ना पड़ा सारा जीवन एक अदमी गर्वन तपस्या है और ये तपस्या हस्ते हस्ते उन्होंने पार देश के लिए की अपना नाम हो इसलिए नहीं थी पूर्ण समर्पण का आदर्शक उनका जीवन है पूर्ण समर्पण का आदर्शक उनका जीवन है तपस्या के लिए प्रठोर परिश्रह और कष्ट सान करने का आदर्शक उनका जीवन है देश के लिए किसी भी प्रकार का साहस अपने प्राड़ों की तमा ना करते उने करना उनी का जीवन उसका अधर से और ये सारा करते समय उन्हें ने अपेच्छा कुछ नहीं गिए उनको क्या मिला हमने उनको क्या दिया हमने कुछ नहीं गिया उस समय उनको कुछ नहीं मिला स्वामी विवेक अनंद कहते थे कि भारत को ऐसे तरणों की आवश्चता है जो लाओर का भाशे में उनका वहां बोल रहे थे तो उन्हें नें का कि गुरु गोविंद सिंध जैसे तरणों की जरूरत है गुरु गोविंद सिंध जी ने जन्म भर अपने समाज के लिए क्रश्ट साहं किये युद्ध किये अपने चार फुत्रों का बलिजान किया उनका मिर्वोश हो गया फिर भी वो लड़ते रहे और इसके बदले में जिनके लिए वो लड़ते थे उन्होंने उनको क्या दिया उपेच्छा दी उपाज दिया लेकिन उन्होंने एक शब्द से भी उनके विरुद्ध कोई बात नहीं की उनके लिए सटक सेवारत समर्पन रख ऐसा जीवन था ऐसे तरून चाहिए अगर स्वामी जी के इस वर्णन के अनुसार उस समय किसी का जीवन पूर्णता से दिखता है तो बाबु सुभाइफ चाल रहे उन्होंने कभी भी जिस देश के लिए काम करते थे उस देश के समाज में उनका विरुद्ध करने वाले भी थे हम जानते हैं बप्वतांतर होते हैं उसके चलते हैं वह इचारी विरुद्ध होता है उसके चलते कई बाते होती हैं परन्तु ये होने के बाद भी उन्होंने कभी भी आपस में लड़ाई नहीं कि कर सकते दे, शक्ती की समर्थन्ता नहीं किया, जिनके लिए काम कर रहे थे, उनके विरोज में कुछ नहीं किया, ऐसा जीवन उन्हों नहीं जिया, और इसलिए स्वतंद्र भारत में उनका स्मरण बनाए रखने में थोड़ा कम जादा हुआ तो भी अपने त्याग के कारण संपूर्ण भारत वर्षकी जनता के स्मरण में वो सदरीवर रहे, अपने आप रहे, किसी ने कुछ किया नहीं, किसी ने कुछ किया नहीं, इसके बावजुद, आज वो स्मरण में है, आज भी हम उनको नेताजी कहते हैं, जोंकि उनका ऐसा नेत्रट्वगुं था, वो वा खारण से नेतुर्त वकलते थे और वो सब ने सब के गएसा रहकर नेतुर्त वकलते थे नेता की जो लक्षाण अपनी परंप्रा में बताय है पात्रे त्यागी सत्पात्रे विख्टी की पहचान कर उसके लिए छोडने वाला गुने राजी, गुनों की पहचान करने वाला, गुनों पर प्रेम करने वाला, भागी परीजने इस सब, अपने परीजनों के द्वारा सरवत्र साभाजी होने वाला, सुख़ दुख़ का भोग सब के साथ करने वाला नेता जी जैसे यहां उजवालडी के अध्यक्ष रहे यहां के संबातू में रहे वैसे उनको युद्धव करना पड़ा युद्धवे जो सरसेनपति होता है कमांडर होता है मुख्षय व्यक्ति होता है मौर्चय पर जाता नहीं परंटू नेता जी सिंगापुर के जंगलों से लिटर, तो आसाम की सिमा तक सेना के साथ आये वापस जाते समय अन्य सैनीकों को जैसे जाना पड़ा पैदल, नेता जी भी पैदल चलकर वापस के वर्नन है उसके, कैसे वो सब के साथ रहे थे सब के साथ, सब के जैसे खाण खाटे शास्त्रे बोध्धा शास्त्र जानते हैं तो रणे योद्धा उनका युद्ध कोशल उसका क्या वर्मन करता है उन तो जगप्रसित है जिनके सामराज्य पर सूरियास्त नहीं होता अईसे लोगों के लिए एक नई सेना बना कर उन्होंने चुनोदी खड़ी की और दस्तदी भारत के दरवाजे पर समय का भाग्य चक्रा अगर सीधा चलता तो नेता जी भारत के अंदर प्रवेश करके बहुत आगे आ चुके होते और यहां के स्वत्रविता के लिए यहां रहकर प्रयास करने वाले और उनका मीलन होता और भारत के वर्शा बहुत पहले स्वत्रविता ऐसे नेता जी का स्मरण करना क्यों करना इसलिए उनके प्रतित खुलतजनेता तो है उनके गवरों में ये स्मरण करना अमरा करता हुआ है ये सारे गुणुन के हमारे अंदर आने चाहिए ये दूसरी बात है और उनके सपनों में भारत का जो करना था उनको वो अभी अधूरा है तो उस कारे को भी पूरा करता है हम लोग काम करते हैं तो उसके एक जिशा होता उसका एक गंतव्य होता गंतव्य की और डाने का रास्ता देशक आलग रिस्पिकी नुसार अलग-अलग करना पड़ता प्रम्तु गंतव्य का दिनी कभी नहीं वजलता पहले सुभाज बागु ने और कंग्रेस के अंदोलन में कानुन में बैटने वाला अंदोलन किया सत्यागरा किये अंदोलन बलाएं अधिवेशनों में भाग लिया लेकिन जब उनको ध्यान में आया कि आज की परिस्थिती में केवल इतना करने से नहीं होगा एक सशस्त्र प्रयास की भी आरुश्चता आए तो उसका भी प्रयास होना निकिया रास्ते अलग अलग होंगे दोनों या भारत वर्षा में उस समय अलग रास्तों से जाने वाले लोग होंगे लेकिन गंतव्य तो सबका एक और इसलिए उस गंतव्य को पक्का रखना तो उस गंतव्य के बारे में निताजी की दृष्टी क्या थी समझता पड़े हैं और देशकाल परिस्थितुन साथ जो रास्ता मिलता है वो कभी आसान मिलता है कभी बहुत कटिन मिलता है जैसा रास्ता है वैसा उसको पार करने के लिए अपनी गुनवत्ता होनी पड़ती है रास्ता बदलता है रास्ते को इजम कहते है, अमुक इजम तो अमुक इजम, इजम मतलते रहे हैं, इजम महत्व की बात नहीं है, गंतव्य क्या है यह महत्व की बात है, और उस गंतव्य तक जाने के लिए सब प्रकार की परिस्थिती में आगे वढ़ने की सातर्य की वृत्ती और आवश्यक के लिए लिए रूल पत्भ कोने के लिए भी हमारे सामने उनका अधर्ष है तुभार का अधर्ष है और गंतव्यकर लिए उनके आखों ने जफोंथार हुं हमारो कि हम संग reference पहरी कांट से लिए निAS के वाइभा वो संपन्था के लिए काम करने वाले सब लोगोनों को अब था आझा आऌप प्रामानिक्ता सी निश्वाण्अ लुग त्निसे हैं भारत वर्षक वित नस् tentang लिए काम कर रहा है बारत वर्षका विश्व में जो अवदान अपेचित है जिसके बारे में जो अमरूत वचन आपने सुना उसमें सपट्ट उल्लेख है शुबाज बाबू नहीं कहा है वो अवदान भारत विश्व में दे सके ऐसा उसको बनाना वैभाव संपन आहने आज की व्यक्ता नहीं अमरीका भी वैभाव संपन है क्याइना भी कहता है वो वैभाव संपन नहीं ऐसा नहीं हमारों वैभाव क्या है भौतिक्ता केवल हमारा वैभौ महीं सब प्रकार की भौतिक्ता में अग्रणी रहकर भी संपूर्ण दुनिया का गुण वैभौ बढ़ाना संपूर्ण दुनिया में सुखशांती लाना संपूर्ण दुनिया को स्वातंति ले देकर भी समता लाना उसके लिए आवश्यक बंदुभाव को पैदा करना, ये करने वाला भारत, वो एगो संपन्द भारत है, ऐसा भारत खड़ा करना, ये गरिकव यह है, सुभाज बादू ने भी वही बताया आम रुत्वशन में, भारत क्या है, भारत एक अमर राट रहे, क्यों, भारत का प्र प्रकृती में, वो समाप्त नहीं होता, भारत सारी दुनिया को धर्म देता, रिलीजन नहीं, धर्म एक अलग बात है, संपूर्ण दुनिया को एक रखने वाला, उसको उन्द करने वाला, सुरिष्टी के परियावरण के साथ उसको चलाने वाला, मानाव की उन्दती के इसके लिए आवश्चक जवहार का संतुलन, दुनिया को सिखाने वाला जीवन, वो धर्म दुनिया को देने वाला भारत, वो धर्म निध्या आवश्चक रहता है, आज किस्थी की तो हम देखते हैं, सारी दुनिया भारत के और नजन कड़ा कर खड़िए, उस प्रयोजन क संपन्न करने का समय है, उसी प्रयोजन को सिख्ध करने के लिए अपना काम है, संध का काम, और इसलिए अच्छे पत्य सच्चे हिंदू को हम गड़ते हैं, चवंकि ये अगर करना है, तो प्रयत्नों की दिशा क्या होगी? खल मेरे हाथ में यहां की एक पुस्तक लग दे, तरोड़े रसोपना, नेता जी ने कहा है कि 1924 तक मेरे जो विचार है, इस पुस्तिका में मैंने संग्रहित किये है, और कलकत्ता में 1928 में जो कॉंग्रेस अधिवेशन हुआ, जिसमें डाप्टर साथ भी आये थे, और नेत जी और उनकी चर्चाएं हुई थी, उस अधिवेशन में इस पुस्तक का प्रकाशन हुआ, उस पुस्तक में नेता जी ने जो कहा, वो पढ़के मुझे लगा कि यही तो रास्ता हमारी लिए है, यही तो दिशा हमारी बता ही गई है, हम दूसरा क्या कर रहे है, नेता जी न कर लिया हुआ, नेता जी कहते है, भारत वर्ष पृत्वी का छोटा रूप है, समसार की सारी समस्याएं भारत वर्ष में विद्यमान है, अतहा भारत की समस्याओं के समाधार का अर्थ ही है, समसार की समस्या का निराद है, आज के विश्व को उसके समस्याओं से राहत देक कर सुख शांती युक्त नहीं दुनिया खड़ा करने का दाइद कुए और उसकी क्षमता भारत में है भारत को ये करना है ये सुभर्वाभू बता रहे हैं लेकिन ये करना है तो क्या करना होगा हमको कुछ हमारे दुर्गुर्ण छोडने पड़ेंगे वो दुर्गुर्ण क्या है साराउश में अगर कहना है तो नेता जी कहते है जिस दिन भारत पराधिन हुआ उसी दिन से ही भारत ने समष्टिकत साधना को भूष कर व्यक्तित्व विकास में अपनी संपूर्ण शक्ती का प्रयोग किया है राष्ट्र को छोड़ कर व्यक्तित्व की सार्थक्ता नहीं है इस बात को आज सब को रदेयंदम करना होगा कि यहने हम लोग अपनी अपनी उन्नति की सोचते हैं मेरा ठीक हो मेरे परिवार का ठीक हो मेरे जीश का ठीक हो नहीं सोचते हैं कोई अपना जोटा समों बना लेके अपनी जाती का ठीक हो अपने प्रांता का ठीक लो अपने पंतसंप्रदाय का सब ठीक चले लेकिन देश का ठीक चले यह नहीं सोचते ऐसा करना हमने छोड़ दिया हमारा प्रादिंता का समय वहीं स क्योंकि हम अपने एकात्म स्वरुप को भूर गए अनेक पंथ संप्रदाय अनेक जाती उपजाती अनेक देवी देवता अनेक खानपा मिधी तिर्वाई भुगोल अनेक प्रकार का लंबा चवरा विविध प्रकार के मनुष्टों से भरा हुआ यह देख उनके मतांतर भी व भारत है महाभारत काल के इतिहास के पश्चात समय के किसी इक्षन पर हम इसको भूल गए इसलिए हम क्या है भूल गए तो हमारे कोने हम भूल गए और इसलिए आपस में लड़ पड़े हमारी गुटबाजी का लाब आक्रम को में लिया हमको यह सारी संकुचित पर चणील केनी चाहिए मैं मेरा परीवार है मेरी जाती मेरा अषम प्रसंप्रदाः मेरी नीगाद कर्ант किद्ष को ठीक कि आशचले मात्रु भूबु में बगवान को दूटरे नबर दूटरे नबर पर भारतमाता दुटर कले नमस्कार पर में पॉरतमाटा का नमस्कार अम प्राराथग्माटा कि गयरं। देशार चर्ट, देश के लिए गुणवान होना, देश को सारे गुणवत्ता का अरपड़ करता, जो जो मेरा है तो देश के लिए देना, देश को मानना, अपने देश को बनना, अपने देश को बना, हम स्वयम बने भारत के प्रतिनुद हम मूतिमान भारत का आचरण बने ये साधना करनी पड़ती है नेता जी कहते है इसकी आवश्चक्ता है वो उने छोड़ दिया इसलिए ये गुलामी हम झेल रहे हैं और फिर नेता जी कहते है इसकी लिए क्या करना पड़ेगा यदि नए भारत का निर्मान करना है तो एक तरफ सच्चे मनुष्य का निर्मान करना होगा एवं साधनी साथ इस तरह का उपाय करना होगा जिसके द्वारा हम विभिन्दक छेत्र में संग बद्धरूप से कार्य करना सुथे संग क्या है हम बता दें आमार सामान्य सोयंशों भी नए विप्टी को बता जा है संग मनुष्य निर्मान का काम है जत्ति निर्मान का काम है बहुत से लोग क्या आप और काम क्यों नहीं करते कि क्या है हाथ उपर हाथ भीजे इससे क्या होने वाला है रोज शाखा में जाके और उसके करते हैं अरे भाई यही तो काम है सच्चे मनुष्ट का निर्वाण सुबहर गावने बता है उसके साधना करने पड़ती है उसके आदब बनानी पड़ती है मनुष्टा बुद्धी से सब को समझने आती है मन से सब को मानने होती है लेकिन मनुष्टा का विभार करने के लिए सब मोह आतर्शंद खोड़कर स्वार्त चोड़कर जब जैसा चाहिए वैसा वर्तन करना इसके आदत लगानी पड़ती है और इसलिए वो करना और सब को हास मिलकर करना हाथ उपर हाथ नीचे वागत करो लेकिन सब लोग के इस साकतर। समता करो लेकिन सामुहित समता करो आज आपने जो प्राट्टक्षिक किये और अच्छे करने चाहिए उसके लिए अजास करना पड़ता है रोशाका आना पड़ता है बहुत सरल है इसे समय पर आके कर दिये ऐसे नहीं होता है सामान्य उठना बैटना भी आदत पे आजाये तब ठीक होता उत्रुष्ट रूप से सब बिलकर काम करना सिखे सुभाई बाबु के सब्दों में विभिन्दक शेत्र में संग बद्द रूप से कार्य करना यही संग है यही आदत है और आगे सुभाई बाबु कहते है सच्चे मनुष्य का निर्मान का प्रयास हमारे भारतवासी किसी दिन भूले नहीं किन्तों हम भूल गए थे कलेक्टिव साधना या सामुलिक साधना हम भूल गए थे कि राष्ट को छोड़कर जो साधना की जाती है उस साधना की कोई सार्थक्ता नहीं है यह सब क्यों करना है संग में यह सब हम क्यों करते संग का नाम बढ़ा करनी की यह नहीं करते कि अनcznie है कि कि हमको पूर्ण समाज कोही ऐसा बनाना है समाज में अलग स्ब्रकुन में नहीं करना है ना कि यह CU Terra को already Hung Mै को को कोई चुनाओ जिंतना नहीं है हम तो लोग का प्रियता भी नहीं चाहिए लेकिन सुभाज बावु जैसे लोगों ने बताया है कि दूसरा रास्ता नहीं है इसलिए ये साधनाम करते और केवल हम करते नहीं हमको इसको सबसे करवाना है संग का नाम हो ना हो तेरा वाइभव अमर रहे मा हम दिनचार रहे न रहे इस भाव को मन में लेकर हम अपने कारे का विस्तार करें और आजय नेताजी करेशे कि प्रत्यक राष्ट्रिय प्रचिष्ठान की बुद्पति देश की अईतिहासिक धारा, चिंतन, आधर्शक और नित्यनायमित्तिक जीवन की आवश्चताओं से होती है तो हमारा ये जो चला है प्रचिष्ठान वो ऐसे ही चला है ये इसके अईतिहासिक धारा को हम आगे बढ़ाएं अईतिहासिक चुंतन, सारे चुंतन का साराउट लेके हम चब रहें इसलिए हमको सुभाज बाबु के कहने में भी संदो मिल जाता है रविन्दानाथ के कहने में भी संदो मिल जाता है स्वामी विवेज अनन्द के कहने का एक्स्टेंशन ही हम अपने आपको मानते हैं ऐसा इसलिए होता है कि विचार के मामले में हमने कुछ नहीं बात कहीं नहीं हमारे देश के लिए प्रामानिक्ता से निश्वार्त गुद्धी से काम करने वाले सब लोगों ने जो अलग अलग शब्दो में कहा है सटभज्णत के बात के डॉक्टर वर्बिस पुर्यन या रप्दुल्कलाम से लेकर तो हमारे सटभज्णत्री के पहले के सारे सहा चुज्दा नहीं हम उसके आनुसार विवार करने की गुनवक्ता उत्पन्द कर रहे हैं क्योंकि ये देश के लिए आवश्चक है ऐसा हमारे सब मनीशियों ने बताया है सुभाज बाबु ने भी यह कहा है अख्यवल कहा नहीं उन्होंने वही किया उस समय का एक काम था देश के स्वतनता के लिए लड़ाई लेकिन इस लड़ाई को करते करते उन्होंने भारत के मनुष्टों में कैसे कैसे मनुष्ट्पन कियो अकेले नहीं उन्होंने अकेले ने अपने सहयोगी अपने जैसे जो आजिवन इस वर्त का निर्वा करते हैं एक दीप से जला दूसरा जलते दीप अने ऐसे उनके आजाजिंद महुत की अवस्था होगे ऐसे उनके स्वातंद्रे के संगर्शकी जोटी सब के रदय में पने हमको यही करना है स्वातंद्रता प्राप्त हुई उसमें स्वाका तंद्रा लाना देश के इतियासिक धारा देश का इतियासिक चिंतन उसके अनुसार हम सब के जीवन की पुदर रचना होनी उसके लिए आवश्षट गुनवत्ता और उसके लिए आवश्षट संगर्धी तता एकात्मता समाज की खड़ी करनी है इस बहुत बड़ा काम है देश के लिए मरना था हस्ते हस्ते गली चड़ गए सुबार बावुजे से लोग अभी मरने का समय नहीं लेकिन देश के लिए कण कण तिल तिल प्रतिक्षण जीना पड़ेगा स्वतंत्र हो गए इसलिए काम पुरा नहीं हुआ स्वाधिनता आ गई अब राज्य करने वागा अंग्रेज नहीं है अब हम ही लोग राज्य कर रहे अपने प्रतिक्षणी योग के द्वार लेकिन अईतियासिक धारा और चिंतन के अनुसार स्वतंत्र भारत का अपना रूम जो सारी दुनिया के लिए एक मानत बन सके सुखशांति को प्राप्त करने का नया रास्ता दे सके ऐसे भारत को गढ़ना है तो प्रतिक्षण उसी समर्पन भाव से उसी देशवर्ति के भाव से उसी अनुशासम को जीवन में धारण करते हुए और उसी प्रकार सब को जोडते हुए हम सब को आगे बढ़ना है ये काम हमारे सामने है इसलिए प्रतिवर्षण खुटे बड़े कारे करके तभी लोगों के सामने तभी अपनी शाखा में अपने वो दिक मंडब में हम नेताजी का स्मरण करते है उसी भाव से आज भी हम सब लोग उनके जीवन का स्मरण करे उनके कहे का उनके किये का अध्यान करे तो उसमें से हम एक दिव्यवर्षण बन जाएंगे और भारत वर्षण के उनकी का रास्ता प्रशस्तो होगा और संपूर्ण दुनिया को राहत देना वाला एक उपा है दुनिया में खड़ा होगा एक पंधमें तीन-तीन का सजा देने वाला नेताजी का पुन्य स्मरण उनकी जन्म जहन्ती पर हम कर रहे